Hello friends, welcome to my channel angels of bliss. और मैं लौट आई हूँ आप लोगों के लिए एक tarot plus oracle reading video के साथ। आज का टॉपिक जो है वो है शिवजी की तरफ से आपके लिए Message. भगवान शिव हम सबके आराध्य हैं, हम सबके माए बाप हैं भगवान शिव, तो उनकी तरफ से आज हमें क्या Message आ रहा है वो हम देखने वाले हैं। साथ ही दोस्तों Mahashivratri आ रही है तो शिव जी की जो है उपासना हम कर रहे हैं, उनको आराध्य मानकर उनकी पूजा कर रहे हैं, तो उसका हमें क्या फल मिलने वाला है वो भी इस reading के थ्रू हम देखने की कोशिश करेंगे। ठीक है, let's start with today's reading. बात करते हैं पहले आ, हमारे आज के प्रेयर्स की। आज के प्रेयर्स जो मैं कर रही हूँ वो special प्रेयर्स कर रही हूँ ताकि आप लोगों को शिव जी का जो कहीं ना कहीं वरदान मिले, एक ब्लेसिंग मिले, आशीर्वाद मिले और आपकी ज़िंदगी जो है उसमें से कठिनाइयाँ सारी निकल जाए और आप प्रॉपर उनके गाइडेंस के साथ, शिव जी के गाइडेंस के साथ अपनी लाइफ आगे खुशी से स्पेंड कर सको। अगर आज का आज के प्रेयर्स आपको रिसीव करने हैं तो शिव जी, भगवान शिव मुझे आशीर्वाद दे रहे हैं, या फिर Lord Shiva is blessing me, ये वाला अफर्मेशन कमेंट कमेंट बॉक्स में लिखिए, मैं आपके लिए प्रेयर सेंड करूंगी। ठीक है, let's start with today's reading. दोस्तों ये काफ़ी पर्सनलाइज्ड reading होने वाला है आप लोगों के लिए, क्योंकि मैं राशियाँ इसमें काफ़ी मेंशन करने वाली हूँ। अब जब मैं राशियाँ मेंशन करती हूँ तो वो आप अपने zodiac sign, sun sign, moon sign या फिर स्टार साइन, जो भी आपको रेजोनेट होता है उस हिसाब से आप ले सकते हो। ठीक है, सारे पॉइंट्स आप सुन लीजिए, जो राशि के हिसाब से आपको रेजोनेट होते हैं वो आपके लिए हैं। ठीक है, ओके ओके, काफ़ी water sign energies first of all आई हैं आप लोगों के लिए। Water signs Cancer, Scorpio, Pisces, कर्क, वृश्चिक, मीन के लिए यहाँ पे काफ़ी मैसेजेस आ रहे हैं। We have messages for fire sign also, Leo specifically यहाँ पे हमारे लिए आया है, वर्गो और कैप्रिकॉन के लिए भी Message आए हैं। ठीक है, सबसे पहले तो शिव जी कहना चाहते हैं कि अगर आप कहीं पे भी ये फील करते हो दोस्तों कि आप काफ़ी नहीं हो, आपकी जर्नी जो है आ, वो अप अपूर्ण आपको लगती है, कहीं ना कहीं आपको लगता है कि जहाँ पे पहुँचना चाहिए था, जिस मुकाम पे पहुँचना चाहिए था उस मुकाम पे नहीं पहुँचे हैं, तो आपको शिव जी यहाँ पे कहना चाह रहे हैं कि इस वक्त में आप सही हो, आप सही जा रहे हो, आप काफ़ी हो। आपकी जर्नी जो है वो बाकी लोगों की तरह नहीं है दोस्तों। जैसे लोगों का होता है कि टाइम पे शादी हो जाना, टाइम पे बच्चे हो जाना, आगे फिर आ, सारी चीज़ें जैसे होती है ना जर्नी बाकी लोगों की, वैसे आपकी नहीं है। आपकी भले ही सारी चीज़ें हो सकता है कि एक तो टाइम पे नहीं हुई हैं चीज़ें, शादी लेट हो जाना, बच्चे लेट होना, या फिर प्यार नहीं मिलना, या फिर जो भी आ, है, एक तो हो सकता है कि वो टाइम पे नहीं हुआ है। अनदर थिंग यहाँ पे हो सकता है कि आपका आम, भले ही टाइम पे अगर हुआ हो तो वो बाकी लोगों की तरह नॉर्मल नहीं रहा है, यानी कि डिफ़िकल्टीज़ काफ़ी आपने छोटी-छोटी चीज़ में फ़ेस की होंगी। इस, इस वजह से कहीं अगर आप ये फील कर रहे हो कि आप सही मतलब काफ़ी नहीं हो, कुछ गलत हो रहा है मेरे साथ, या फिर मैं, मैं कहाँ पे कम हूँ, मैं कहाँ पे कम पड़ रहा हूँ, तो शिव जी आपको कहना चाह रहे हैं कि ऐसा कुछ भी नहीं है, आप कहीं पे भी कम नहीं पड़ रहे हो। स्पेसिफिकली ये वर्गो और कैप्रिकॉन के लिए कहूँगी मैं। शिव जी कहना चाहते हैं कि आप कहीं पे भी कम नहीं पड़े हो, आप कहीं पे भी आ, गलत नहीं हो, आप सही जा रहे हो, आपकी जर्नी सही जा रही है। और जो आपके डेस्टिनी में लिखा है वो चाहे दुश्मन अपना सिर क्यों ना फोड़ ले, पर फिर भी आपके नसीब से वो छीन नहीं पाएगा। तो ये आपको याद रखना है, ये आपको दिमाग में रखना है कि आपका जो भी है वो आपको मिलकर ही रहेगा। इस Mahashivratri को आपको स्पेसिफिकली मैं टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन, वृष, कन्या, मकर राशि के लिए कहूँगी कि आप लोग शिव जी को अभिषेक चढ़ाएं, दूध चढ़ाएं, शिव जी के मंदिर में जाएं, ओम नमः शिवाय का आप लोग जाप कर सकते हो। तो जो भी आपको अच्छा लगता है करना शिव जी की प्रार्थना पूजा में, वो ज़रूर कीजिएगा। यहाँ पे लियो के लिए स्पेसिफिकली लियो और सैजिटेरियस में कहूँगी, यानी कि सिंह और धनु राशि के लिए मैसेज बहुत क्लियर यहाँ पे आया है कि आपका कहीं ना कहीं ईगो अगर आड़े आ रहा है, रिलेशनशिप हो चाहे करियर हो, आपका अगर ईगो या फिर आपके किसी लव्ड वन का ईगो बीच में आ रहा है तो उसको थोड़ा सा कम करने की ज़रूरत है, ठीक है। आप एक फायर साइन हो, अगर गुस्सा वगैरह आता है काफ़ी ज़्यादा तो कंट्रोल करो, थोड़ा सा एटीट्यूड अपना कंट्रोल करो, लोगों के साथ जो है वो नरमी से पेश आओ। अगर आपके साथ ऐसा कहीं हो रहा है कि कोई आपको ईगो दिखा रहा है या फिर आपको एटीट्यूड दिखा रहा है तो इस वक्त में उस इंसान को इग्नोर करो, ठीक है। किसी का, चाहे आपका या फिर किसी और का ईगो आपके और आपके गोल के बीच में आ रहा है तो उस गोल को पाने के लिए, हासिल करने के लिए दिमाग शांत रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर सामने वाला भी ईगो दिखा रहा है तो इस वक्त में आप चिल करो थोड़ा, आप शांति से लो चीज़ें, ठीक है।
We also have for Scorpio, Cancer मैं कहूँगी कैंसर और स्कॉर्पियो, कर्क और वृश्चिक राशि के लिए इट इज़ इम्पॉर्टेंट कि आप रिलीज़ करें निगेटिविटी को, क्योंकि आप अभी तक किसी कार्मिक रिश्ते को ज़्यादा दिमाग सिर पे चढ़ाकर बैठे हुए हैं, ठीक है। जितना कार्मिक रिलेशन को इम्पोर्टेंस देना चाहिए उससे कई ज़्यादा इम्पोर्टेंस आप एक कार्मिक रिश्ते को दे रहे हैं ज़िंदगी में। उसको बाहर निकालना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। अपनी ज़िंदगी को देखने की कोशिश करो कि कहाँ पे कौन सा रिश्ता कार्मिक है, कौन सा नेगेटिव है, कौन सा आपकी ज़िंदगी में प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है। तो उस कार्मिक रिश्ते को अभी भी दिल से अगर लगा बैठे हो तो शिव जी आपको यहाँ पे कहना चाह रहे हैं कि छोड़ो यार, जाने दो, अभी आगे बढ़ो, ठीक है। वो आपके लिए नहीं है, जो भी है वो आपके लिए नहीं है। यहाँ पे अगेन हमारे लिए मैसेज आया है लीब्रा और जेमिनाई के लिए, मिथुन और तुला राशि के लिए कि इट इज़ आपका जो भी सिचुएशन फ़िलहाल में चल रहा है उसमें आप ही की जीत है, ठीक है। लीब्रा, जेमिनाई और तुला राशि, लीब्रा, तो आपके लिए आ रहा है यहाँ पे मिथुन और तुला राशि स्पेसिफिकली कि जो भी सिचुएशन में हो उसमें जीत आप ही की होने वाली है, ठीक है। तो टेंशन अगर है किसी चीज़ का, टेंशन ले रहे हो तो टेंशन लेना बंद करो, क्योंकि आप ही की जीत है, आप ही की जीत होने वाली है। तो टेंशन मत लो, स्ट्रेस मत लो, उससे आप सिर्फ अपनी हेल्थ ख़राब कर रहे हो और कुछ नहीं। We have message for Capricorn, यहाँ पे टॉरस कैप्रिकॉन कहूँगी मैं स्पेसिफिकली आया है कि एक बहुत ही डिफ़िकल्ट पीरियड से आप लोग बाहर आ रहे हो। शिव जी आपको किसी डिफ़िकल्ट पीरियड से बाहर निकाल रहे हैं। और जब डिफ़िकल्ट पीरियड मैं बोलती हूँ तो ये हो सकता है कि आपका ट्विन फ्लेम का सेपरेशन है या फिर किसी ब्लैक मैजिक है, कोई नेगेटिविटी है, पर कोई डिफ़िकल्ट आपका पीरियड जो है वो ख़त्म होने आया है। इस Mahashivratri के बाद आप जो है ये नेगेटिविटी से बाहर आओगे। शिव जी की इस वक्त में अर्चना पूजा करो, क्योंकि वो आपको इस डिफ़िकल्ट सिचुएशन से डेफिनेटली बाहर निकाल रहे हैं। और जो स्पेसिफिकली ये मैसेज था टॉरस और कैप्रिकॉन के लिए, वृष और मकर राशि के लिए, ठीक है। Then we have super moon का मैसेज आया है आप लोगों के लिए। तो Mahashivratri का जो चांद है उसमें टाइम स्पेंड करने की कोशिश कीजिए दोस्तों, ये सभी के लिए मैसेज आया है। और अगर स्पेसिफिकली कहूँ मैं तो कुंभ और मीन राशि के लिए आपके इमोशंस अगर आप बैलेंस करना चाहते हो, कुंभ राशि और मीन राशि, तो Mahashivratri का जो चांद होगा या फिर फुल मून जो आसपास आ रहा है, जो भी अभी आपका कैलेंडर देखिए जिसमें फुल मून आने वाला है, अभी एक फिफ्थ फरवरी को हो गया है फुल मून, पर अब नेक्स्ट जो फुल मून आएगा उस वक्त में मून के नीचे टाइम स्पेंड करो, क्योंकि आपका मून से काफ़ी मुझे स्ट्रॉन्ग रिश्ता दिखाई देता है। और ये ये रीडिंग में सभी के लिए मैं कहूँगी, ठीक है, specifically water signs, Cancer, Scorpio, Pisces, कर्क, वृश्चिक, मीन राशि वालों के लिए कहीं ना चांद से कोई रिश्ता है। आप चांद में टाइम स्पेंड करते हो ना, मून रेज में, चांद की रोशनी में, तो आपको अच्छा लगने लगेगा, खुद ही बहुत अच्छा लगने लगेगा। तो वो टाइम स्पेंड करने की कोशिश कीजिए, क्योंकि आपके इमोशंस जो है वो बैलेंस चंदा जो है वही कर सकते हैं, ठीक है। Will see. Then we have message again, specifically मैं कहूँगी एरिस और कैप्रिकॉन के लिए, यहाँ पे मकर राशि के लिए कैप्रिकॉन के काफ़ी मैसेजेस आ रहे हैं। I don't know why Capricorn इस वक्त में जो है काफ़ी एक्टिव राशि मुझे दिखाई देती है, मकर राशि काफ़ी एक्टिव दिखाई देती है। दोस्तों इस वक्त में हार्ड वर्क जो आपने किया है उसका फल मिल रहा है आपको, शिव जी आपको फल दे रहे हैं, ठीक है। जो आपने हार्ड वर्क किया है, जो आपने मेहनत की है, ओके, उसका फल कहीं ना कहीं शिव जी आपको दे रहे हैं। तो अगर आपका हार्ड वर्क रहा है, आपके काम को लेकर मैं स्पेसिफिकली कहूँगी, लव से नहीं, काम को रिलेटेड अगर आपका हार्ड वर्क रहा है तो उस हार्ड वर्क को शिव जी काफ़ी सारी ब्लेसिंग्स दे रहे हैं। एरिस अगेन मैसेज आया है, एरिस एंड एक्वेरियस कहूँगी, कुंभ राशि और मेष राशि के लिए अगर आपके ज़िंदगी में कोई डिफ़िकल्ट सिचुएशन चल रही है तो क्लाइमैक्स आ रहा है, यानी कि इस वक्त में अगर आपका आपकी लाइफ बहुत ड्रामेटिक रही है, यानी परेशानी आपने काफ़ी फेस की है, लड़ाई झगड़े आपने देखे हैं, फायरी चीज़ें यहाँ पे दिखाई देती हैं, यानी कि गुस्से वाली जो सिचुएशंस हैं जहाँ पे आपको बहुत गुस्सा आ रहा है या फिर सामने वाला बहुत गुस्सा कर रहा है, जहाँ पे लड़ाई झगड़ा हाथापाई तक बात आ गई है, ऐसी जहाँ पे चीज़ें चल रही हैं जिनकी लाइफ में वो ख़त्म होती हुई दिखाई दे रही है, एंड होती हुई दिखाई दे रही है, शिव जी खुद उस नेगेटिविटी को आपकी लाइफ से एंड कर रहे हैं, ये क्लियरली काफ़ी दिखाई देता है, ठीक है। Will move towards tarot, देखते हैं अभी यहाँ पे थोड़ा सा जनरली अभी मैसेज लेते हैं, राशियों के बारे में हमने बात कर ली है ऑलरेडी, ओके ये ले लेते हैं। दोस्तों कहीं ना कहीं आपकी ज़िंदगी में ना एक डिफ़िकल्ट सिचुएशन मुझे ये दिखाई देती है, जैसे मैंने कहा ना आप लोगों को, ये एक ईगो ईगो वाला इंसान आपकी ज़िंदगी में दिखाई देता है। देखिए, चेक करने की कोशिश कीजिए कि वो खुद का आपका ईगो है या किसी और का ईगो है, जो आपको पता होगा मैं किस चीज़ के बारे में बात कर रही हूँ। आपको रेजोनेट हो गया होगा कि आपको खुद समझ में आ गया होगा कि हाँ मेरे अंदर ईगो है, मैं मेरे अंदर एटीट्यूड है, या फिर आपको समझ आ गया होगा इंट्यूशंस के थ्रू आपको शिव जी ने गाइड कर ही दिया होगा कि वो किस इंसान की ईगो की मैं बात कर रही हूँ। तो ईगो तो काफ़ी दिखाई देता है लाइफ में, ठीक है। और ईगो जब है वो आम, सज़ा उसकी मिलती है कहीं ना कहीं। एक्स्ट्रा जो आप प्राइड रखते हो, एक्स्ट्रा जो आप एटीट्यूड रखते हो ना, जिस चीज़ पे आपका होना भी नहीं चाहिए घमंड, ऐसी चीज़ पे जो घमंड रखता है उसको शिव जी यहाँ पे सज़ा देते हुए दिखाई दे रहा है कि उनको सज़ा डेफिनेटली मिल रही है। जो एक्स्ट्रा एटीट्यूड, जो एक्स्ट्रा <laughs> घमंड रख रहे हैं उनको सज़ा यहाँ पे मिलती दिखाई दे रही है। तो आपकी लाइफ में अगर कोई ऐसा इंसान है जिन्होंने आपको फंसाने की कोशिश की है, ईगो के थ्रू आपको कंट्रोल करने की कोशिश की है, तो उनकी जो है एक पनिशमेंट उनको मिलती हुई दिखाई दे रही है। एक इंसान आपकी ज़िंदगी में दिखाई देते है कि एक एनर्जी, नॉट इंसान, ठीक है, एनर-, इंसान नहीं, जीता जागता इंसान नहीं, पर कोई एक एनर्जी आपकी ज़िंदगी में दिखाई देती है, एक फादरली एनर्जी जो आपको प्रोटेक्ट कर रही है इस वक्त में, ठीक है। एक प्रोटेक्टिव एनर्जी, एक फादरली एनर्जी हो सकता है अगर जिनके फादर एक्सपायर हुए हैं, ग्रैंडफादर एक्सपायर हुए हैं, या फिर चाचा जी, या फिर जो भी ऐसा कोई जो आपसे बहुत कनेक्टेड था, आपसे उम्र में बड़ा था और काफ़ी होल्ड था उनका आपकी ज़िंदगी पे, ऐसा इंसान अगर आपकी लाइफ में कोई था जो एक्सपायर हो गए हैं वो हो सकते हैं। या फिर एक डिवाइन फादरली एनर्जी, जैसे शिवजी भी हमारे लिए डिवाइन फादरली एनर्जी, अगर आप शिवजी के बहुत बड़े भक्त हो तो फिर ये शिवजी ही हो सकते हैं आपकी ज़िंदगी में। या फिर आपके कुल देवत दैवत जो हैं, आपके भगवान जो है पर्सनली गांव के भगवान हो सकते हैं, आपके पीढ़ी में जो बढ़ रहे हैं आगे वो भगवान हो सकते हैं, ठीक है, रक्षणकर्ता आपके हो सकते हैं। तो ऐसे कोई एक पॉजिटिव मेल एनर्जी आपकी ज़िंदगी में दिखाई देती है। ये हो सकता है अगर आप मास्टर मर्लिन की बहुत पूजा करते हैं, मानते हैं, तो मास्टर मर्लिन हो सकते हैं, बुद्धा हो सकते हैं, कोई एक मेल प्रोटेक्टिव एनर्जी। और प्रोटेक्टिव के साथ आ, मैं कहूँगी कुछ लोगों के लिए रेजोनेट होगा कि ये काफ़ी एनर्जी स्ट्रॉन्ग एनर्जी है। जैसे शिव जी की एनर्जी होती है ना कि अगर दुश्मन कुछ बुरा करे तो वो गांधीगिरी करने के लिए आपको नहीं कहेंगे, वो आपके साथ खड़े रहेंगे और दुश्मन और जो गलत करता है उसको सज़ा भी उतनी ही इफ़ेक्टिवली और पावरफुली देंगे। ऐसा इंसान जो पावर पोजेस करता है अपने साथ में, ऐसा कोई इंसान आपके साथ, इंसान नहीं, ऐसे कोई एनर्जी आपके साथ खड़ी है ये दिखाई देता है, मेल एनर्जी, ठीक है। तो उस एनर्जी को आज के लिए स्पेसिफिकली इस रीडिंग के पास आप उसी एनर्जी की वजह से पहुँचे हो, तो उस एनर्जी को थैंक यू ज़रूर कहिएगा। Okay, will see what more messages are coming up for you, ठीक है। स्ट्रेंथ um, इस वक्त में दोस्तों अगेन काफ़ी ये अगेन इससे ओरेकल से ही ये मैसेज पिकअप हो रहा है हमारे लिए। गुस्सा मत करो, बहुत ही इजी शब्दों में मैं बताना चाहती हूँ। ये Mahashivratri का वक्त जो है आपके लिए शिव जी खुद आपका काम कर रहे हैं एंड आपके लिए आशीर्वाद सेंड कर रहे हैं, तो आप गुस्सा मत करो, दिमाग को शांत रखो, ठीक है। कोई हेस्टी डिसीजंस नहीं लेने हैं, कोई डिसीजन जल्दबाजी में इस वक्त में दोस्तों बिल्कुल भी नहीं लेना है। थोड़ा सा पेशेंस रखो, थोड़ा सा आराम से चीज़ें आगे बढ़ाओ, क्योंकि आपकी स्ट्रेंथ जो है वो आपके साइलेंस में आपकी स्ट्रेंथ है दिखाई देता है। बहुत आवाज़ करोगे ना, बहुत चिल्लम चिल्लाई करोगे, मार पिटाई करोगे, दिखाओगे आप कि आप कितनी इफ़ेक्ट हो रहे हो सारी चीज़ों से, तो लोग आपका और ज़्यादा मजाक उड़ाएंगे कहीं ना कहीं, आपका फ़ायदा उठाएंगे कहीं ना कहीं, मजाक से भी ज़्यादा, मजाक तो ठीक है बट फ़ायदा उठाएंगे इस सिचुएशन में आपका, ठीक है। और ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप करना कुछ चाह रहे हो और अलग ही कुछ और हो गया।
ठीक है, अनदर message हम देखते हैं शिव जी की तरफ से। दोस्तों एस ऑफ वॉन्ड्स यानी कि अपॉर्चुनिटीज़ आ रही हैं, अपॉर्चुनिटीज़ की बरसात हो रही है इस वक्त में। ओके, तो अपनी इंट्यूशंस को ऑन रखो, अपने थर्ड आई चक्रा को एक्टिवेट करो। ठीक है, इस मेडिट इस वीडियो के बाद immediately third eye chakra balance कर लेना, अपना थर्ड आई चक्रा एक्टिवेट कर लेना आप अपना। yotube पे आपको काफ़ी सारे वीडियोस मिल जाएंगे। सो थर्ड आई चक्रा के थ्रू आपको इंट्यूशंस आ रहे हैं अपॉर्चुनिटीज़ को पहचानने के लिए। आपको समझ में आएगा कि ये अपॉर्चुनिटी मेरे लिए खुद भगवान शिव जी ने भेजी है। ठीक है, तो आपको क्या करना है, शिव जी के लिए thank you सबसे पहले बोल दीजिए एंड आफ्टर that उस अपॉर्चुनिटी का कैसे आप सोना बना सकते हो, कैसे आप उसको आम, ले आ सकते हो अपनी ज़िंदगी में, वो देखिए। आगे बढ़ते हैं reading में, पर उससे पहले दोस्तों angel therapy के बारे में बताती हूँ। angel therapy का मेरा बैच नंबर थर्टी थ्री शुरू हो रहा है ट्वेल्थ ऑफ फेब्रुअरी से। कुछ ही सीट्स बचे हैं, तो अगर आप इंटरेस्टेड हो तो ज़रूर ज्वाइन कीजिए। उसका कॉस्ट जो है, फ़ीस जो है वो सिर्फ थाउजेंड रुपीज़ है। यही कोर्स बाहर फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज़ तक सिखाया जाता है और मैं दावे के साथ कह सकती हूँ कि वो लोग उतना नहीं सिखाते हैं जितना मैं सिखाती हूँ। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो तो ज़रूर ज्वाइन कीजिए। एंड angel therapy की वजह से आपके लाइफ में बहुत डिफरेंस आएगा। आप अपने प्रॉब्लम्स खुद सॉल्व कर पाओगे, नेगेटिविटी से आप खुद अपने आप को प्रोटेक्शन ले पाओगे, मनी अपनी लाइफ में कैसे ले आ सकते हो, अपने इमोशनल प्रॉब्लम्स आप खुद कैसे सॉल्व कर सकते हो, ये सारी चीज़ें उसमें सिखाई जाएंगी। अगर आप इंटरेस्टेड हो दोस्तों तो ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा। बढ़ते हैं आगे reading में। ठीक है, um, आपकी ज़िंदगी में अगर कोई दो चीज़ों के बीच में अगर फंसे हुए थे दोस्तों, आप दो चीज़ों के बीच में, जैसे कि पॉजिटिव नेगेटिव हो या फिर दो रास्ते हों, तो आपको शिव जी कह रहे हैं कि एक रास्ता आपको मतलब दोनों के बीच में ना समवेयर चूज़ नहीं करना पड़ेगा, दोनों चीज़ें आप साथ में कर पाओगे। ठीक है, पहले एक चीज़ पे फोकस करो, उसको बैलेंस करो, उसको आ, ओके कर दो, फिक्स कर दो और फिर दूसरी चीज़ के ऊपर आप फोकस कर पाओगे और पहली चीज़ जो है बैकग्राउंड में अच्छी तरह से चलती जाएगी। जैसे फॉर एग्जांपल मैं आपको बताती हूँ, जैसे लव लाइफ में प्रॉब्लम है और करियर में भी प्रॉब्लम है, तो दोनों एक साथ में हैंडल नहीं हो पाते। तो आप पहले प्रायोरिटी अपने डिसाइड करो कि पहले करियर प्रायोरिटी है या पहले लव प्रायोरिटी है। सबके लिए अलग अलग हो सकता है, किसी के लिए हो सकता है पैसा और कमाना पहले ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, या फिर किसी को लगता है पैसा तो है, पहले प्यार आ जाए, थोड़ा सा दिमाग शांति हो जाए। तो उन दोनों में से आपको जो भी पहले सेटल करना है उसके बारे में सोचो एंड उसके ऊपर काम करना शुरू करो। दूसरी चीज़ को तभी के लिए पेंडिंग रखो, आगे जाके आपका एक सिचुएशन जो पहले आपने चूज़ की थी वो कम्प्लीटली सिचुएट होती हुई दिखाई दे रही है, कम्प्लीटली मैनेज होती हुई दिखाई दे रही है। फिर वो बैकग्राउंड में चलता रहेगा, आप दूसरे के ऊपर काम करना शुरू कर पाओगे, ठीक है। तो बेसिकली दोनों चीज़ें होने वाली हैं जो आप सोच रहे हो, ठीक है। जो दोनों चीज़ें आपको करनी है वो दोनों चीज़ें आप अचीव करोगे, बस पेशेंस एंड हार्ड वर्क, ठीक है। एंड ऑफकोर्स शिव जी के ब्लेसिंग्स, उसके बिना तो कुछ भी नहीं है। कन्फ्यूजन अगर क्रिएट हो रहा है लाइफ में तो ये इसमें पॉइंट वो बताना मैं रह गया था, वो कार्ड आ गया। शिव जी ने कहा कि ये कार्ड दे रहा हूँ, इसको एक्सप्लेन करो। ओके, समवेयर दोस्तों अगर कन्फ्यूजन लाइफ में है आपके आपके ज़िंदगी में, अगर चॉइसेस हैं, ये चुनूँ या वो चुनूँ, ये करूँ या वो करूँ, तो आपके लिए शिव जी जो हैं वो क्लियर कट आंसर देते हुए दिखाई दे रहे हैं। ओके, आपको वन नंबर वन चूज़ करना है या नंबर टू चूज़ करना है या क्या चूज़ करना है आपको, वो आपको कहीं ना कहीं शिव जी खुद आंसर देते हुए दिखाई दे रहे हैं। अब कुछ ऑन पॉइंट मैसेजेस ले लेते हैं शिव जी की तरफ से। ओके, दैट्स कूल। सबसे पहले आ गया है कार्ड। वन सेकेंड, मैंने डेक ही उल्टा पकड़ा था, बट इट्स ओके. चलो, या ये कार्ड आया था celebration, live in the present moment and enjoy. इस वक्त में दोस्तों एंजॉय करो, अपने इस आज को एंजॉय करो। आज को एंजॉय नहीं करोगे तो कल को कैसे डील कर पाओगे और पीछे जो हुआ है उसको कैसे भुला पाओगे, फ्यूचर के लिए कैसे रेडी हो पाओगे और और पास्ट कैसे भुला पाओगे। सेलिब्रेट करो आज का दिन, स्टे इन द मोमेंट, ठीक है। यहाँ पे डेस्टिनी का कार्ड आया है, you were born to be together. आपके अगर सेपरेशन में हो लव लव्ड वन के साथ, ठीक है, या फिर किसी कोई भी दोस्त हो, रिश्तेदार हो, प्यार हो आपका जिसके साथ आप दूर हो अभी और आप डील नहीं कर पा रहे हो उसके साथ, वो दूरी आप बर्दाश्त नहीं कर पा रहे हो, तो शिव जी आपको कह रहे हैं कि वो डेस्टिनी है, ये सेपरेशन भी आपके डेस्टिनी में था और जो सेपरेशन के बाद आपका यूनियन होगा उसमें आपको बहुत खुशी मिलेगी, चाहे वो फ्रेंड हो, रिश्तेदार हो, लवर हो, हस्बैंड हो, वाइफ हो, जो भी हो, जिनके साथ भी अभी सेपरेशन में हो आप। हो सकता है बच्चों से भी बात नहीं बन रही है सेपरेशन में, जो भी है, ठीक है, बट आप हो, you are meant to be together, ठीक है। तो फ़िलहाल में उसके बारे में टेंशन मत लीजिए। Okay, gender roles, current patterns are reflecting negative human patterning. Somewhere दोस्तों अगर आपकी लाइफ में आपने, आप ये थोड़ा सा मैं सोशल uh, मैसेज भी है और शिव जी भी आपको ये मैसेज दे रहे हैं, इसलिए थोड़ा एक्सप्लेन करना चाहती हूँ। अगर आपने ज़िंदगी में कोई भी काम आपके जेंडर के हिसाब से सूट नहीं करता इसलिए नहीं किया है, तो ये ब्रेक करो, ठीक है। ये जेंडर जेंडर रोल सबके लाइफ में ब्रेक करो। फॉर एग्ज़ाम्पल, लड़के आजकल ऐसा नहीं होता पर है कोई पुराने ज़माने के लोग जो अभी भी ये चीज़ फॉलो करते हैं। अभी भी आज के दिन में भी कई सारे मेल हैं जिनको खाना बनाना नहीं आता, उनको लगता है कि खाना बनाना लेडीज़ का जॉब है। और कई लेडीज़ भी हैं जो अभी तक ये सोचती हैं कि घर का सिलेंडर बदलना या फिर बल्ब बदलना या फिर पैसा कमाना, छोटे छोटे चीज़ से लेकर बड़ी बड़ी चीज़ों तक, कि ये मर्दों का काम है, लेडीज़ का काम नहीं है। तो ये जेंडर रोल्स जो हैं आपकी लाइफ में उनको ब्रेक करो। ये करंट पैटर्न्स जो आपकी लाइफ में है ना, उन्हीं की वजह से आपकी लाइफ में लिमिटेशंस आ रहे हैं, शिव जी कहना चाह रहे हैं। इनकी वजह से ही आप अपने आप को आपने पीछे क्यों, अपने आप को आप खुद पीछे ढकेल रहे हो, ऐसा क्यों कर रहे हो? ओके, वो जेंडर रोल्स ब्रेक करो। तो अगर आपको कोई ऐसा काम लगता है जो मेरे लिए नहीं है, ऐसा नहीं है, सारे काम सभी को आने चाहिए। ओके, और सभी को अपनी फाइनेंशियल सिक्योरिटी खुद की होनी चाहिए। खुद का अगर कहीं आप अकेले आपको आइलैंड पे जाके छोड़ दिया जाए तो आपको सब कुछ आना चाहिए अपने आप को करने के लिए, खाना पकाने से रिलेटेड हो या फिर वहाँ पे शेल्टर बांध कर रहने के लिए ही क्यों ना हो। Okay, take care of yourself, self love का वक्त है इस वक्त में। ओके, बाकी कोई आपकी केयर करेगा, कोई आपकी भावनाओं को रिस्पेक्ट करेगा, कोई आपको हील करेगा, कोई आपके लिए कुछ करेगा, क्यों कोई करे आपके लिए कुछ? आप ही खुद अपने लिए कुछ नहीं करते तो कोई और क्यों करे, है ना? आप पहले अपने आप के ऊपर फोकस करो, अपने आप की केयर करो, थोड़ा सा टाइम निकालो अपने लिए एंड सेल्फ लव के ऊपर फोकस करो, क्योंकि शिव जी आपको स्पेसिफिकली कह रहे हैं कि जब आप अपने आप से प्यार करोगे ना, तभी वो प्यार अट्रैक्ट करोगे आप ज़िंदगी में जो बाहर से आ रहा है। ओके, इट इज़ इम्पॉर्टेंट कि आप अपने ऊपर फोकस करें। Okay, balancing feminine and masculine energies बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। जैसे मैंने कहा, आपके अंदर वो स्ट्रेंथ, स्टेबिलिटी, हार्ड वर्क वो भी है, साथ ही इमोशंस एंड एवरीथिंग है, तो उन सारी चीज़ों को बैलेंस करो अपने लाइफ में, ठीक है। बहुत इमोशनल मत बनो, बहुत प्रैक्टिकल मत बनो, बहुत लॉजिकल मत बनो। You have to balance that. आपके अंदर क्या सही है क्या गलत है, ये आपको जब आप देखो तो इमोशनली और प्रैक्टिकली दोनों हिसाब से सोच के डिसीजन लेना चाहिए। बहुत इमोशंस भी हो जाते हैं ना तो गलत डिसीजंस हो जाते हैं, और बहुत प्रैक्टिकल भी हो जाते हो ना तो इनह्यूमन डिसीजंस ले लेते हो आप। तो ये नहीं करना है, दोनों चीज़ों में बैलेंस बनाना बहुत ज़रूरी है। आपके डिवाइन एंड मस्कुलाइन एनर्जीज जो आपके अंदर है उनको अगर आप बैलेंस करते हो तभी आप पूरे होल हो पाओगे, पूरी तरह से डिसीजन या फिर पूरी तरह से अपने आप के ऊपर डिपेंडेंट हो पाओगे और किसी पे नहीं, अपने आप के ऊपर। एक लास्ट दो कार्ड्स ले लेते हैं। ओके, जैसे मैंने कहा आपको सेल्फ लव के ऊपर फोकस करो और थोड़ा सा रिलैक्स करो, ठीक है। सारी चीज़ें अभी अर्जेंटली सॉल्व करना ज़रूरी नहीं है, थोड़ा सा पेंडिंग पे डालो काम। ओके, रेस्ट करो, रिलैक्स करो, क्योंकि आप बहुत ज़्यादा एनजाइटी और स्ट्रेस ले रहे हो। रेस्ट करो, रिलैक्स करो, ठीक है। शिव जी आपको कह रहे हैं थोड़ा सा अपने ऊपर ध्यान दो, रेस्ट करो, रिलैक्स करो।
Separation, time apart from your counterpart, ये स्पेसिफिकली उन लोगों के लिए आया है जो सेपरेशन में है अपने पार्टनर के साथ, अपने लवर के साथ। ओके, अगर आप अपने डिवाइन काउंटर पार्ट के साथ सेपरेशन में हो तो ये सेपरेशन किसी चीज़ के लिए है, कुछ है जो आपको सीखना है, कुछ है जो उनको भी सीखना है। ओके, उनको ज़्यादा, आप तो फिर भी, और इसीलिए शायद ये बैलेंसिंग का भी कार्ड आया है कि आपको बैलेंस करना है अपने अंदर की फेमिनाइन एंड मस्कुलाइन एनर्जीज, तभी आप अपने काउंटर पार्ट के साथ आपका यूनियन हो सकता है, रीयूनियन हो सकता है। तो आप क्या करोगे, अपने थोड़ा सा जो टाइम आपको अलग मिला है, आप अपने ऊपर फोकस करो, अपने ऊपर ज़्यादा मेहनत करो एंड बैलेंस करो आपके डिवाइन एंड मस्कुलाइन एनर्जीज़ को, ठीक है। सो ये था रीडिंग दोस्तों। रीडिंग को गुड बाय करके, आप सबको गुड बाय कहने से पहले um, आज मैं बताना चाहती हूँ, हमारा मदर गाया का जो कोर्स है वो भी ट्वेल्थ ऑफ फेब्रुआरी से शुरू हो रहा है। और मदर गाया जो होती है ना, वो माए बाप है हमारी, ठीक है, मदर अर्थ माए बाप है हमारी। वो अगर हम पे खुश नहीं है तो ना हमारी ज़िंदगी में ठीक से पैसा आएगा, ना प्रोटेक्शन मिलेगा हमें, ठीक है, ना अपॉर्चुनिटीज़ मिलेंगी। तो अगर हाँ आप उन्हें खुश करना चाहते हो, उनका आशीर्वाद पाना चाहते हो, तो हमारा कोर्स ज़रूर ज्वाइन कीजिए। उनकी ओरिजिन स्टोरी क्या है, उनके स्पेल्स कैसे करते हैं, वो कैसे प्रोटेक्ट कर सकती हैं आपको, वो कैसे आप उनके सिजिल्स सिंबल्स यूज़ करोगे, ये सारी चीज़ें उसमें सिखाई जाती हैं। और ये कोर्स जो है वो बहुत ही बाहर तो ये कहीं पे भी, मैं चैलेंज करती हूँ आपको, कहीं पे भी बाहर ये कोर्स नहीं मिलेगा। सिर्फ मैं, हम मैंने खुद ये कोर्स डेवलप किया है, तो वर्क बहुत इफ़ेक्टिवली करता है ये कोर्स, क्योंकि मैंने खुद डेवलप किया है, मैं खुद अट्यून करूँगी, अट्यूनमेंट आपको दूंगी। तो अगर आप ज्वाइन करना चाहते हो तो यहाँ पे व्हाट्सएप नंबर है, ज़रूर व्हाट्सएप कीजिए मुझे, मैं आपको सारे डिटेल्स दे दूँगी।
लग्जरियस लाइफ, हैप्पी फैमिली, ढेर सारा पैसा या फिर दुश्मनों को सज़ा, अगर इनमें से कोई भी आपकी विश है तो ज्वाइन कीजिए हमारा गाया कोर्स। अगर मदर गाया आपके साथ है, यानी कि माता पृथ्वी आपके साथ है, तो कभी किसी चीज़ की कमी हो सकती है आपको? इस कोर्स में आपको सीखने मिलेगा कि आप उन्हें कैसे प्रसन्न कर सकते हैं और कैसे उनसे ब्लेसिंग ले सकते हैं। मदर गाया के बारे में और जानने के लिए, उनके स्पेल्स एंड रिचुअल्स सीखने के लिए हमारा कोर्स ज्वाइन कीजिए।
ठीक है, थैंक यू सो मच दोस्तों joining for joining me in today's reading. Shiv ji की तरफ से आज आप अगर ब्लेसिंग्स पाना चाहते हो तो thank you for the prayers लिखिए कमेंट बॉक्स में, और आज का अफर्मेशन भी आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। थैंक यू सो मच दोस्तों मुझसे जुड़ने के लिए। मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, enjoy.